तो हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग मैं हूं उंकरोर स्रागत आपका मेरे और आपके अपने शनल कॉमिक बुकाई पर दोस्तों आज हम काफी दिनों बाद इवल गोगो की स्टोरी को कॉंटिन्यू करने जा रहे हैं मैं जानता हूं कि ये वीडियो थोड़ी लेट हो गई है पर दूसरी वीडियो बनाते बनाते ये स्टोरी बार-बारी पीछे होती जा रही थी और इसलिए इत्ती जादा लेट हो गई जिन लोगों ने अभी तक पहली दो वीडियो नहीं देखी हैं उनका लिंक आपको ओपर कार्ट्स में और नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो आप पहले वो दोनों वीडियो देख लिजे वरना आपको ये वीडियो समझ नहीं आएगी जिन लोगों को नहीं पता इवल गोकु की स्टोरी लाइन हो रही है ड्रैगन बॉल जी के एंड के बाद जब एक बड़ी उब और गोकु लड़ रहे थे और गलती से उब गोकु के सर पे बहुत जोर की मार देता है जिससे उसकी यारदाश चली जाती है और वो फिर से कैकरोड बन जाता है इस वग वेजीटा उससे लड़ रहा है ताकि वो धर्ती को कैकरोड से बचा सकी ये स्टोरी लिखी है ओमाडा नाव यूकी ने और इसके आर्टिस्ट है जंग जीजी लाज और हमोने देखा था की कैकरोड वेजीडा से लड़ रहा होता है और उनकी लड़ाय के बीच हम देखते हैं कि वेजीटा आख़र इता जाधा difícil को और कैसे हो गया और हम वेजीटा के फ्लैश पैक में देखते हैं हम देखते हैं कि वेजिटर किंकाय के प्रैनेट पर जाता है ताकि वो उनसे ट्रेनिंग ले सके और आखिरका किंकाय को ट्रेनिंग देने के लिए मना लेता है वेजिटर किंकाय से बोलता है कि उसे वही ट्रेनिंग चाहिए जो उन्होंने केकरोड को दी थी पर Kingkai जानते हैं कि वेजिटा पर ilr काम नहीं करेगा। Kingkai समस्व हने पारहे होते कि वेजिटा करेख करना कहे囉 वो वेजिट Tahe को बताते हैं कि वो इतना तो समझ said जया है कि वेजिटा यहाँ पर इसलिए आया है ताकि वो गोकु की ट्रेनिंग को समझ सके, पर वो उसे कभी भी Spirit Bomb नहीं सिलाएंगे, क्योंकि Spirit Bomb में एक बहुत खतरनाक टेक्निक है, और गोकु के इलावा उसे दुनिया में कोई भी कंट्रोल नहीं कर सकता, Spirit Bomb की टेक्निक पर जितना अच्छा कंट्रोल गोकु का है, उतना अच्छा कंट्रोल खुद किंकाय कभी नहीं है, इसकी बाद वजीटा बोलता है, वजीटा बोलता है कि ये बात तो तुमने सही समझी कि मैं यहाँ पर केकरोट की टेक्निक को समझना आया हूँ, मैं यह कभी नहीं समझ पाया कि आकर उसकी ताकत और मेरी ताकत में हमेशे इतना अंत्र क्यों है, और हाँ, तुम यह भी सही समझे कि मेरा यहाँ पर आने का एक मकसद है, और वो मकसद है कि मैं यहाँ पर एक special technique सेखना आया हूँ, और वह technique है कायोकेन technique, कि मुलते है कि अच्छा तो तुम यहाँ पर कायोकेन सीखना है हो, पर मुझे सच में समझ नह कर दो या थीन को नहीं बढ़ा सकते हो और वो तुमारी बॉड़ी पे काफी जादा श्ट्रेंड भी डालती है तब भी किंकाय समझ जाते हैं कि वेजिटा का असले मकसद क्या है वो चाता है कि सूपर सेन में वदलने के बाद वो कायकें की टेक्नीक को यूज कर सके किंकाय व वो बोलता है कि जब एक सेन सूपर सेन की स्टेज 4 को पा लेता है उसके लिए कुछ भी इंपॉसिबल नहीं है किंकाय कुछ समझ नहीं पाते है वेजिटा समझाता है कि सूपर सेन स्टेज 4 वो है जिसमें एक सेन सूपर सेन स्टेज को अपने बेस स्टेज बना लेता है कि कि क्या तुम्हें सच में लगता है कि तुम्हीं कर पाऊगी वेजिटा बूलता है कि मैं कर सकता हूँ जब मैं सूपर सेन के साथ कायोकेन को यूज करूँगा तो वो सूपर कायोकेन कहलाएगा इसके बाद वेजिटा सूपर सेन में दल जाता है और किंकाय को अपनी सूपर स वेजिडा बोलता है कि यह फैसला मैं करूँगा तुम नहीं किंका देखते हैं कि उसके अंटेंशन प्योर है और उसके बाद किंका आखितार उसका आपकेंस आने ले त्यार हो जाते हैं अब हम फ्लेश पैक से बाद में लड़ाय की तरफ आ जाते हैं जहां सूपर सेंट 3 ग वेजिडा अपनी सूपर सेंट 2 की स्टेज में है आके रो प्लान क्या कर रहा है वेजिडा बोलता है कि अगर तुम मुझ पर एटैक नहीं करोगे तो मैं तुम पर एटैक करूंगा इतने में वेजिडा सूपर सेंट 3 को भी और पार कर जब सकती है इसके बाद वेजिडा बीटना तागत वर नहीं हुआ है कि वो कैकरोट को अरा सकी पर उसकी स्पीड बहुत जादा बढ़ गई है क्याकरोट भी काफी पैरिशान हो जाता है वेजिटर की स्पीड को देखके और वह एकदम से वेजिटर पर अपना कीप लाश करता है क्याकरोट अब वेजिटर में कि वेजिटा तुम अभी भी इतने तेज नहीं हो कि मुझसे बचके निकल पाओ और एगनम से कैकरोट वेजिटा को बहुत जोर कीगुसा मारता है कैकरोट और वेजिटा की लड़ाई जारी रहती है और दोनों को देखके बता चल रहा होता है कि ये लड़ाई हर सेकिन के साथ कैकरोट के लिए सान होती जा रही है और वेजिटा की नहीं मुश्किल होती जा रही है वेजिटा इस वक किसी नॉर्मल शक्स से नहीं लड़ रहा है वेजिटा एक ऐसे वारियर से लड़ रहा है जो शायद इस दुनिया का सबसे बहतरीन वारियर है कैकरोड वेजिटा को बहुत बूरी तरी के से पीट रहा होता है पर कैकरोड कुछ समझाता है वो बोलता है ये बहुत अजीब बात है हम दोनों की ताकत में बहुत साथ गैप है पर मैं जब भी उसे हिट कर रहा हूँ मुझे ऐसा लग रहा है कि उसे जरासी भी चोड नहीं पहुच रही है वेजिटा कैकरोड तो देखता है और बोलता है कि लगता है इसे समझा गया अब मुझे से बता देना चाहिए कि हाँ पर क्या हो रहा है हम देखते हैं कि गोआन अभी वो ड्रैगन बॉल्स को ढूंरा होता है और ड्रैगन बॉल्स के लिए उसे रेडार चीहिए तब युसे ट्रंक्स और गुटन मिल जाते हैं जो कि ड्रैगन बॉल रेडार उसके पास लेकर आ रहे होते हैं गोहान के पास कोच विए ट्रंक्स और वोडनों से पूचते हैं कि आखे क्या चल रहा है पिकलों उन्हें पूरी बात नहीं बताई प्स ये बताया कि ड्रैगन बोलस को एकटा करना है ट्रंक्स हालाकि पूरी बात समझ चुपा होता है वो गोहान से बोलता है कि गोकु और मेरे फादर की कीज काफी देर से टकरा रही है और गोकु का औरा काफी अलग है मैं समझ सकता हूँ क्या किर क्या हो रहा है गोहान ट्रंक्स से काफी इंप्रेस होता है वो वेजिटा की बढ़ाई करता है जो ट्रेंजिंग उसने ट्रंक्स को दी है गोहान ट्रंक्स से बोलता है कि अभी मैं तुम्हें पूरी बात नहीं बता सकता हमें सबसे पहले ड्रैगिन बॉल्स टून ली है इसके बद गोटें ट्रंक्स और गोहान इनों अलग अलग रास्ते पे चले जाते हैं ताकि वो ड्रैगिन बॉल्स को चलते जल डून सके गोहान ये सोच के काफी दुखी हो रहा होता है कि आकि उसके पिता के साथ ही क्या हो गया वो बोलता है कि आप ऐसे कैसे हो गई वो ये नाटक तुम कब तक करोगी मुझे पता है कि मेरे अटक नुपर काम नहीं कर रहे हैं मुझे समझ आ गया है कि जैसे ही मैं तुम्हार को अटक करने वाला होता हूं तुम अपना कायोकेन बढ़ा देते हो और दस से उपर ले जाते हो वेजिटा हसता है और बोलता है कि कैकरोट आखिर तुम्हें समझ आई गया वेजिटा बोलता है कि लगता है कि अपना स्लिप लेंड दिखाने का समय आ गया है इसके बाद वेजिटा अपने सुपर सेंथ के स्चेजजाइब में चल जाता है जो आज तक गोकु भी आटेन नहीं कर पाया तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुम दभूलिएगा आज की वीडियो का लाइक टार्गेट है 600 लाइक्स मैं चाहता हूँ कि आप लोग ये जल्दी से जल्दी अचीव करें याद रखिये का दोस्तों जितना जल्दी ये टार्गेट अचीव होगा उतने ही जल्दी इसका अगला पाट आएगा वीडियो को अपने दोस्तों और अपने फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुम दूलिएगा आप लोग मुझे इस्टाग्राम फेजबूक और ट्रीटर पर फॉलो कर सकते हैं मैं मिलता हूँ आप लोग को अपनी नेक्ट वीडियो के साथ तब तक के लिए बाए दोस्तों और थैंक्स वाचिंग